कैसे आप सब लोग मैंने में अर्विन दरोडा और आप मुझे देख रहे हैं मेडीजी केमिस्री चैनल पर इस सीरीज में अभी तक 60 प्लस वीडियोज अगर अभी तक भी आपने वीडियोज नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है जिसको क्लिक कर करते रहूँगा जब तक आप लोगों का एक्जाम नहीं हो जाता तो अगर आप नहीं है तो आपको दो छोटे-छोटे काम करने पहला तो सब्सक्राइब कर लेने चैनल को और दूसरा बैल आइकन के बटन को जरूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप इसको तुरंट सोल कर सको तो इस बार जो मैंने चैप्टर चूज किया है वो है केमिकल एनलिसस फड़ा फट से इस चैप्टर का वेटेश चेक कर लेते हैं फरस्ट फो फोल तो इस में से दो से तीन क्वेशन पूछे जाते हैं तो जो मैंने यहाप पर क्वेश से उसको compare करना है अगर आप सही है तो अपने आपको प्लस फोर माग देने और अगर आप गलत है तो अगर आप लोगों को माइनस वन माग देकर और नेस्ट एवल्यवेशन करने के बाद कमेंट सेक्शन में अपने माग लिख देने है ताकि हम आप लोगों को marks के कोडिंग कुछ ना कुछ सजैशन दे सकें पहला सवाल लेते हैं इस वीडियो का पहला सवाल यह है कि the brown ring test again the brown ring test is performed for the qualitative detection of बहुत ही इंटरस्टिंग क्वेशन है ब्राउं रिंग टेस्ट आप क्यों करते हो किसके detection के लिए करते हो ब्रोमाइट्स के लिए हायोडाइट्स के लिए फॉस्फेट्स के लिए नाइट्रेट्स के लिए फड़ा फट से अपना अंसन लोग करो फिर मैं आपको आंसर बताता हूं तो एक्चली इसका अंसर बनेगा सी बहुत ही इंटरस्टिंग है यहां पर नाइट्रेट्स यहा क्वेशन नंबर दो कहता है विच ओफ दी विच ओफ दी सल्फाइड जार येलो आपको पूछें यहां पर कौन सा सल्फाइड येलो होता है तो यह भी बहुत अच्छा सवाल है फड़ा फट सी सकांसर करी फिर मैं आपको इस कांसर बताता हूं अगर आप सोचेंगे तो बिल्कुल सही है तो आपको एक बात क्लीर कर देता हूं बहुत सर बचेंगे हमें कैसे याद दोगा तो आपको कुछ करना नहीं है वह टाइम इतना बचा कि आप जोड़ी को दो बार देख लो ठीक है और अच्छे से नोट डाउन कर लो आपको वैस давहि कहता है when a substance A reacts with water it produces a combustible gas B and a solution of substance C in water. ठीक है? When another substance D reacts with the solution C it also produces the same gas B even on reaction with diluted sulfuric acid at a room temperature. ठीक है? A impart deep golden yellow color to a smokeless flame of Bunsen burner. A, B, C, D आपको बताना है क्या है? बहुत ही अच्छा सवाल है फड़ा फिर से इसका आंसर दीजे फिर मैं आपको बताता हूं एक्चली पूरे सवाल में आपको एक छोटा सा हिंट दिये अगर आपको पता है तो आप बिल्कुल क्रीली इसका आंसर कर पाओगे यहां पर ध्यान से चेक करो यह डीप गोल्डन किसका आता है अगर आपको यह पता लग जाए तो आपका काम हो गया तो यह डीप गोल्डन येलो कलर का जो फ्लेम आता है वो सिर्फ किसका आता है आपको बदाता हूं बहुत सिंपल है काफी पीछे मैं इसके बाद में डिसकस भी कर चुका हूं सो इस कांसर बनेगा ब्लेड रेड कलर ब्लडी रेड कलर होता है यहां पर FECL3 में देखो फैरिक जो आपके पास आयन होता है ब्लडी रेड कलर का सॉलूशन तयार करते है सो चलिए गाइस फिफ्थ कोशन को चेक कर लेता है फड़ा फ़र से जो काफी इंटरस्टिंग क्वेशन है कहता है आउट दगिवन एकवस सोलूशन विच्व फालोविंग इस रेक्ट आपको बताना है इसका आंसर बहुत इंटरस्टिंग क्वेशन है थीक है तो फड़ा फिर नब पताता है इसका आंसर क्या होगा इवन इसका एक हिंट आपको आपको ऑप्शन में भी गिवन है तो बड तो यहां पर इसका आंसर बनेगा A & C बोथ ठीक है next question को check करते है कहता है nitrate is confirmed by ring test यह हमें पता है the brown color of the ring is due to the formation of आप से पूछा कि brown color क्यों आता है यह बहुत अच्छा सवाल है फटा फटे से आंसर बता है फिर मैं आपको बताते है इसका आंसर क्या है तो आप अपना आंसर लोग कर लो तो इसका आंसर बनेगा बच्चों B अगर आपने बी लगाया तो आप बिल्कुल सही है nitroso ferrous sulfate बहुत interesting है feso4.no यह देखिए इसके formation की वज़े से brown color आता है तो यह आप लोगों को ध्यान डखना है कि brown color किसकी वज़े से आता है nitroso ferrous sulfate next question ले लेते हैं now the next question is regarding the solution of i2 which of the following is our correct आपसे पूछा कि यहां पर कौन से statement सही है तो फड़ा पट से अपना आंसर बताए फिर मैं आपको बताता हूं इसका answer क्या है structure में इसका answer बनेगा D देखें यहां पर iodine solution in starch deep blue color देता है इसलिए हम लोग इसको आइडो क्या करते है आइडोमेटिक titrations में इस्तमाल भी करते हैं तो इसका answer बनेगा D Now the next question which is quite interesting question कहता है which of the following substance dissolving aqua regia and ammonium hydroxide respectively बहुत अच्छा सवाल है देखें कई बच्चों को aqua regia के नाम से याद आता है कि उसमें gold या फिर silver लेकिन आपको बता देता हूं gold silver के अलावा एक और metal होगा mercury वो भी इसमें क्या हो जाता है तो और देखें यहां पर आके लिखा है ammonium hydroxide तो काफ़ी interesting है तो फड़ा फड़ से बताए इसका answer क्या अगर फिर मैं आपको clear करता हूं तो एक्चल में इसका answer बनेगा देखिए HGS तो आपको clear हो गया क्योंकि एक वारेजिय में जाता है ठीक है silver आपको second option में दे रखा है यह आपको ध्यान रिकना है लेकिन ammonium hydroxide के साथ कौन जाएगा तो AGCL नहीं जाता है उसकी जगा PPSO4 solution में mix हो जाता है उतनी जादा मेनद करके आप लोग के लिए अच्छे-च्छे questions लेकर आती रहेगी साथ ही साथ आप वीडियो को like कीजिए और comment section में अपने marks को लिखना ना भूलें ताकि हम आप लोगों को कुछ ना कुछ valuable suggestion दे सकें so guys thank you so much for watching the video thank you so much subscribe करना मत भूलेगा thank you so much thanks a lot